अनुसुया उईके ने राज़पाल की शपत से पहले शहीद वीर नारायन सिंग समारक पहुँचकर शहीदों को शरधाजली दी बता दे कि नव मनोनित राज़पाल अनुसुया उईके आज शाम चार बजे राज़भवन के दर्बार हॉल में आयोजी तिसमारों में 36 गड़ के राज़पाल के पद की शपत लेंगे राज़पाल को बिलासपूर उंच न्याले के मुख्य न्याज़धीश पी आर राम चंदर मेनन शपत दिलवाएंगे इस अफसर पर पीम भुपेश वगेल, विधान सभार देक्ष और वरिष्ट प्रशाशनी कधिकारियों के स्थित रहेंगे आज शाम चार बजे शपत लेंगी और शपत गेंट समारों से पहले नव मनोनित राज़पाल ने शरधाज़़ी दी है, शहीद समारक पर पहुंची है और आज शाम चार बजे राज़ेपाल की शपत लेंगी नम अनौनित राज़ेपाल ने शहीदों को दी शरधांज़ी दी है शहीदों को और उसके बाद आज शबत ग्रेंड समहरो भी है क्या अज़ेपाल की शपत लेंगी और नम अनौनित राज़ेपाल ने शरधांज़ी दी है शहीदों को और शाम को आज शबत ग्रेंड समहरो है जिसके लिए के तमाम तयारियां की जा रही है आज शाम इस समहरो कायजन किया जाएगा और इस मौके पर मौजूद रहेंगे सीम भुपेश्वगेल विदान सभाद धक्ष और वरिष्ट प्रशाष्णी का अधिकारी उपस्तित रहेंगे जिनकी मौजूद्गी में नव निर्वाशित राज़ेपाल आज अपने पद की शपत लेंगी राज़ेपाल को बिलासपूर उच न्यायले के मुख्य न्यायधीश पी आर रामचदर मेनन शपत दिलवाएंगे इस अफसर पर सीम भुपेश्वगेल विदान सभाद धक्ष और विरिष्प शाष्णी का अधिकारी उपस्तित रहेंगे आज सुभै नव मनोनित राज़ेपाल ने शहीद समारक पर पहुँच कर शहीदों को पुष्ट परपन किये कियो कИम इस सब्सक्राइब को अप can दिलवा और विरिष्ट रजसफ़ागélior के